हेलो गाईज आप लोग देख सकते हैं आप लोग देख सकते हैं ये मेरी मादा रैबिट है जो बिल्कुल बच्चे देने वाली है आज इसका 29 दिन हो गया है और ये 28 से 29 दिन के अंदर बच्चे दे देती है इसने दो बार 29 दिन में ही बच्चे दिये थे कोई-कोई रैबि 30 दिन में भी देती है 32 दिन में भी देती है लेकिन 28 से 32 दिन के अंदर ही ये लोग बच्चे दे देती है आप देखिए गाईज गवर से देखिए ये बिल्कुल नेस्ट बनाने की कोशिस कर रही है इस यही लग रहा है कि आज से कल तक में ये बच्चे दे देगी नहीं जो सकेगा तो मैं ये जब बच्चे देगी आप लोगों को लाइब दिखाऊंगा और नोजाद बच्चे की देखभाल कैसे करें और भी बताऊंगा दोस्तों इस टाइम पर आपको अपने रैबिट की बहुत ज्यादा केर करनी होगी इसके खाने पिने का कुछ ख्यासी ध्यान रखना होगा क्योंकि ये अभी नेस्ट बना रही है लेकि जब बच्चे देने वाली होगी तो ये खाना पिना बिल्कुल छोड़ देगी और बिल्कुल एक दो घंटे सांती से बैठी नजर आएगी अगा ये इसे समय में आप अपने रैबिट को बिल्कुल अकेला छोड़ देगे अगर इसके साथ मेल रैबिट है तो उसको तुरंत अलग करें कि हमने मेल रैबिट को पंदरा दिन पहले ही अलग कर दिया है इसके वज़ा से अभी ये पूरी फिरी है तो गाईज अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ डेस कर लीजिए जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे दोस्तों आज ये फिमेल रैबिट अपना नेश्ट बना रही थी तो आपने सोचा चलो आप लोगों को लाइब दिखा देता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सेयर, कमेंट, सस्क्राइब जरूर करना गाई जब ये पूरा ऐसे ही तिन से चार घंटे लगाता है नेश्टिंग करती रहेगी हमने इसको अलग से एक नेश्ट बोक्स बना के दे दिया है ये घास यहाँ से अभी एक अठा करी अभी उसमें रख नहीं रही है उसमें ले जाके रखेगी चलिए गाईज मिलते हैं किसे नेश्ट वीडियो में जैहित